हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप मेरे साथ देख रहे हैं learning lab चैनल। तो जो आज का हमारा एक्सरसाइज होने वाला है कुछ इस तरीके का हमारा आज का फुटेज है। यहाँ के अगर आप एक्सरसाइज की बात करेंगे, देखिए ये लेफ्ट साइड में जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है ये हमारा ओरिजिनल फुट है फुटेज है और यहाँ पे आपको आउटपुट नजर आ रहा होगा। एक बार मैं इसको स्टॉप करता हूँ तो आपको दिखाता हूँ एग्जैक्टली हम आज के tutorial में क्या करने वाले हैं। तो यहाँ पे आ जाते हैं अपने लास्ट फ्रेम पे। अगर लास्ट फ्रेम पे आप एक बार गौर करेंगे तो यहाँ पे आपको एक विंडो नजर आ रही है, यहाँ पे हमने दो विंडो क्रिएट करी हुई है। तो कैसे करी हुई है, हमने आज ट्रैक के लिए किया है मैनुअल थ्री ट्रैकिंग का यूज करा हुआ है। तो अभी तक हमने कैमरा ट्रैक जो मैं आपको बता रहा हूँ वो हम camera track auto camera tracking का यूज कर रहे हैं। तो आज हम देखने वाले हैं मैनुअल camera tracking का यूज कैसे आप कर सकते हैं और कुछ इस तरीके का आउटपुट लेके आ सकते हैं। कैसा, एक बार आप नज़र डलवा देता हूँ। यहाँ पे वन प्रेस करते हैं, हमने टू प्रेस करते हैं, देखिए ऐसा एक आउटपुट आप लेके आ सकते हैं। कंपेयर करेंगे तो ऐसा आप कंपेयर करके मैं आपको दिखा सकता हूँ, एक ऐसा आउटपुट मैं आपके सामने लेके आने वाला हूँ। जो कि तो अभी आपको एक स्क्रिप्ट में हम नज़र डाल देते हैं। तो ऐसे कुछ स्क्रिप्ट हमारी इस तरीके की स्क्रिप्ट होने वाली है, काफ़ी नीट एंड क्लीन और सिंपल सा स्टेप्स रहेंगे जो आपको फॉलो करने रहेंगे। एक चीज़ और बता दूं, जो एक्सरसाइज को फॉलो करते हैं तो काफ़ी कुछ नए स्किल्स आपको इंप्रूव करने को मिलेंगे, काफ़ी कुछ आपको लर्न करने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए अपने इस tutorial को कर लेते हैं स्टार्ट। ओके, तो यहाँ हमने नया न्यूक को ओपन कर लिया, जैसे कि आप देख पाएंगे अपनी फुटेज को हम यहाँ पे लेके आ गए हैं, जैसे कि आपको नजर आ रहा होगा। तो ये मेरी कुछ इस तरीके की फुटेज है। यहाँ पे मैंने इस फुटेज को थोड़ा सा ग्रेडिंग किया है कि देखने में ये थोड़ा सा आपको सही लगे और आपके ट्रैक सही हो जाए। तो देखिए ऐसा कुछ हमने इसको क्रिएट कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले हमें डिसाइड करना है कि हमें काम क्या करना है। काम हमें करना है इस पर्टिकुलर यहाँ पे, यहाँ पे हमें विंडो ऐड करनी है। तो हमें यहाँ पे दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। फर्स्ट, हमें एक क्लीन प्लेट क्रिएट करनी है जहाँ पे इस विंडो को हम रिमूव करेंगे और दो विंडो यहाँ ऐड करेंगे। दूसरा रिक्वायरमेंट क्या है हमारा, हम ट्रैक करने वाले हैं जो कि आज का हमारा टॉपिक है। तो ट्रैक कैसे करेंगे, इसको ट्रैक करने के लिए हम लोग यूज करने वाले हैं मैनुअल थ्री डी ट्रैकिंग का यूज। तो चलिए यहाँ से सबसे पहले ट्रैक करने के लिए आपको लेना पड़ेगा एक camera tracker नोड, ठीक है। तो यहाँ से मैं एक ले लेता हूँ camera tracker नोड, ऐसे ले लेते हैं। देखिए ये आ गया मेरे पास एक camera tracker node. Double click करेंगे, आपको जो मैनुअल ट्रैक करना है कहाँ पे करना है, यहाँ पे ऑप्शन मिलता है मुझे यूजर ट्रैक का ऑप्शन मिलता है। ऐसा देख पाएंगे ये मेरा यूजर ट्रैक का ऑप्शन है। तो जैसे मैनुअल ट्रैक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मेरे पास पॉइंट है ऐड ट्रैक का ऑप्शन है। जैसे मैं ऐड ट्रैक क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पे मुझे एक ट्रैकर पॉइंट यहाँ पे नजर आ जाता है। ऐसा कुछ मेरा एक थ्री डी ट्रैकर पॉइंट है, ऐसा कुछ। तो पर्टिकुलर इस ट्रैकर पॉइंट को मुझे ट्रैक करना पड़ेगा आगे की तरफ, लेकिन मैं पर्टिकुलर ये प्रोसेस को ना यूज करते हुए दूसरा प्रोसेस पे हम जाएंगे। हम पहले टू डी ट्रैक करेंगे, टू डी ट्रैक को हम थ्री डी में लेके आएंगे। कैसे, तो अभी क्या करता हूँ, इसे मैं डिलीट ट्रैक कर देता हूँ। अभी हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से टैब प्रेस करना है और यहाँ से हमें एक, सॉरी, हमें लेना पड़ेगा एक ट्रैकर नोड।
तो यहाँ से मैं एक ट्रैकर नोड ले लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ये हमारे पास आ गया, एक ट्रैकर नोड आ गया, इसको आप कनेक्ट कर लें इसके साथ में। अभी हमने ओरिजिनल फुटेज के साथ कनेक्ट कर लिया है। अभी देखिए आप डबल क्लिक करें, हमें करना है ऐड ट्रैक। तो देखिए जो हमें चेंजेस करने हैं, मोस्टली हम चेंजेस करने हैं वॉल पे, तो वॉल पे मुझे ज़्यादा पॉइंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो चलिए हम देख लेंगे कि हमें पॉइंट्स कहाँ से स्टार्ट करने हैं। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, अभी मैं इसको लेता हूँ, मैं लगभग एक पॉइंट का जो ट्रैक मुझे करना है, मैं इस पॉइंट पे एक ट्रैक करने वाला हूँ। ये पॉइंट को मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेट कर लें। टू ट्रैकर के बारे में ऑलरेडी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैं दे चुका हूँ, वैसा कर सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्रैक में क्लिक कर देना है और थोड़ा वेट करना है। ओके, तो एक ट्रैक मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया, जैसा कि देख पाएंगे एक ट्रैकर हमने ले लिया है। तो जो थ्री डी ट्रैक करने के लिए मिनिमम हमें आठ पॉइंट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं ट्राई करूंगा कुछ पॉइंट्स इस वॉल पे रखूं, एक पॉइंट्स लगभग हम यहाँ पे रख सकते हैं, कुछ एक दो पॉइंट्स हम ग्राउंड पे लेने वाले हैं। तो क्या करता हूँ, पर्टिकुलर जो ट्रैक वाला पार्ट है उसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे, कंप्लीट होने के बाद सारी चीज़ें आपको दिखाता हूँ। ओके, तो अभी हमने क्या किया, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, हमने यहाँ पे कुछ ट्रैकर पॉइंट्स, ऐसे कुछ ट्रैकर पॉइंट्स यहाँ पे निकाल लिए, जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा। कुछ इस तरीके के हमने आठ से नौ पॉइंट मैंने यहाँ ट्रैक पॉइंट निकाले हुए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो अभी नेक्स्ट स्टेप मुझे क्या फॉलो करना है, इन पॉइंट्स को मुझे cameratracker के अंदर लेके जाना है। तो उसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, cameratracker में आपको डबल क्लिक करना है, ड्रॉप डाउन करना है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है इंपोर्ट ट्रैकर का, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अभी यहाँ पे मेरा ट्रैकर वन सिलेक्टेड है यहाँ पे, क्योंकि एक ही ट्रैकर है। ट्रैकर वन कौन सा, ये वाला है, तो आपको ओके में क्लिक कर देना है। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास जो ट्रैकर है वो एक्सपोर्ट होके आ गए। अभी आप ट्रैकर देख पाएंगे कुछ ऐसे हमें ट्रैक यहाँ पे पॉइंट्स दिख रहे हैं। तो अभी हमें इन ट्रैकर पॉइंट्स को क्या करना है, सॉल्व करना पड़ेगा। सॉल्व करने के लिए आपको कहाँ पे जाना है, cameratracker में जाना है। यहाँ पे आप इसे अपडेट, यहाँ पे इसे ट्रैक भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम डायरेक्टली हम मैनुअल ट्रैक कर रहे हैं, तो यहाँ पे सॉल्व पे क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पे सॉल्व पे क्लिक करा हुआ है तो देखिए मेरा कुछ ऐसा एक आ रहा है। एक चीज़ और आपको देख पाऊँ, जो मेरी एरर आई है सॉल्व में पॉइंट थ्री एट की एरर आई है, मतलब कि वन से बहुत लो है। तो हमारा जो कैमरे का क्वालिटी है काफ़ी अच्छा निकला है यहाँ पे ट्रैक करते हुए। मेरे ये वाले पॉइंट जो है थ्री डी पॉइंट्स हैं। तो चलिए आगे का प्रोसेस यहाँ पे देख लेंगे। तो अभी मुझे इस ट्रैकर की ज़रूरत नहीं है, इसे आप ऑफ करके साइड में रख सकते हैं, इसको अपने को ले लेना है। तो अभी नेक्स्ट स्टेप मुझे क्या फॉलो करना है, यहाँ पे यहाँ पे आना है, कैमरे का जो ऑप्शन है यहाँ पे मैं सीन करता हूँ, यहाँ से क्रिएट कर देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। अगर इसे आप थ्री डी में देखना चाहेंगे, मैं वन प्रेस करता हूँ यहाँ पे, अगर टैब प्रेस करेंगे इसको आप थ्री डी में देख सकते हैं, ऐसा कुछ आ रहा। तो मैं कैमरे से व्यू कर लेता हूँ एक बार। तो ये मेरे थ्री डी में पॉइंट्स है जो मैंने पॉइंट्स ऐड किए, जो थ्री डी पॉइंट्स है कुछ इस तरीके का आपको थ्री डी पॉइंट्स नजर आ रहे होंगे। मोस्टली क्या करके होता है, जब हम, अ, कोई काम करते हैं ऑटो ट्रैक में पॉइंट्स अलग नजर आते हैं, थ्री डी पॉइंट्स कुछ आपको ऐसे नजर आएंगे। तो आपको वापस से टैब प्रेस कर लेना है यहाँ पे। अभी मैं इसको ओरिजिनल को व्यू कर देता हूँ। देखिए अभी इसको क्लोज कर देते हैं। जो नेक्स्ट स्टेप हमारा होने वाला है, हमें इसके लिए प्लेट क्रिएट करनी है। प्लेट कौन सी क्रिएट करनी है कि हमें यहाँ पे दो विंडो करनी है। तो कैसे करेंगे, चलिए अभी उस चीज़ को फॉलो कर लेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा हम अपने स्क्रिप्ट को सही करते हैं, तो ऐसा कुछ ले लेते हैं यहाँ पे। तो हमें ये वाली विंडो को पर्टिकुलर यहाँ पे शिफ्ट करना है, यहाँ पे शिफ्ट करना है। क्या, क्या करेंगे, आपको सबसे पहले एक रोटो लेना है। रोटो के अराउंड आपको इस विंडो को ऐसा कुछ सेलेक्ट कर लेना है। तो ये हमने रोटो इसको कट कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमें मर्ज लेना है। मर्ज लेने के बाद आपको इन कर लेना है। इनके बाद ए यहाँ पर प्रेस करें, बी। तो अभी ये वाली विंडो मुझे कट होके पर्टिकुलर ऐसी कुछ मिल गई है। देखिए ऐसी विंडो मिल गई है। एक चीज़ मैंने थोड़ी सी यहाँ पे गलती करी हुई है, आई थिंक हमने आज प्रोजेक्ट सेटिंग नहीं करी, तो आपको सबसे पहले अपने सॉफ्टवेयर कर लेनी है प्रोजेक्ट सेटिंग। तो यहाँ आते देखिए nineteen twenty by ten eighty P की आपकी प्रोजेक्ट सेटिंग है, तो वो कर लेते हैं। अभी देखिए जो आउटपुट होगा वो बराबर से आना चाहिए हमारा। देखिए ऐसा कुछ अभी आ गया है। तो अभी इस वाली विंडो को मैं यहाँ पे शिफ्ट करूँगा, सेम विंडो को यहाँ पे शिफ्ट करूँगा। उसके लिए हमें क्या करना है, एक ट्रांसफॉर्म नोड लेना है ऐसा, और ट्रांसफॉर्म लेने के बाद आपको एक मर्ज लेना है। अभी हमें थोड़ा सा स्क्रिप्ट तैयार करते हैं, इसको ए में डालना है, ओके, और ये वाली ओरिजिनल फुटेज है हमको इसको बी पाइप में कर देना है। ऐसा कुछ, ऐसा कुछ हमने इसको रख लिया है। अभी वापस से आते हैं, वन प्रेस करते हैं, इसको टू प्रेस करते हैं और यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं। इस वाली विंडो को पर्टिकुलर हम साइड में शिफ्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हम इस विंडो को करने वाले हैं ऐसा कुछ। थोड़ी सी इसमें ब्लर की वैल्यू भी हम ऐड कर लेंगे। ये हो गई मेरी सेट। लेकिन एक चीज़ देखेंगे, इसका जो प्रोस्पेक्टिव है अभी हमें मैच होके नहीं मिल रहा। प्रोस्पेक्टिव को मैच करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका क्या है, हमको यूज पॉइंट करना पड़ेगा corner pin नोड का। corner pin नोड कैसे यूज कर सकते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से इनको व्यू करें, अभी लेना है आपको एक टैब प्रेस करें, एक corner pin नोड यहाँ से। तो मैंने यहाँ से एक corner pin नोड यहाँ पे ले लिया है जैसा कि अभी है। तो अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे पॉइंट्स देने हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, डबल क्लिक करते हैं, ये वाले पॉइंट्स हैं, ऐसा कुछ रख लेते हैं हम। ओके, जो corner pin के बारे में ऑलरेडी कई सारे हमने tutorial बनाए भी हैं, आज मैं बता रहा हूँ। देखिए हमने यहाँ पे पूरी तरीके से सेट कर लिया। अभी जो मैं व्यू करके देख रहा हूँ, अपने यहाँ से व्यू करके देख रहा हूँ। अभी हमें क्या करना है, कॉपी टू कर देना है। अभी सिंगल फ्रेम्स का ही हमें चेंज करना है, तो वापस यहाँ भी व्यू करते हैं। देखिए अभी मेरे corner pin को यहाँ से चेंज करना है, तो ऐसे जिस फ्रेम की प्लेट है वहीं पे आ जाते हैं लास्ट फ्रेम पे। देखिए एक चीज़ की मैंने यहाँ पे गलती करी हुई है, आप बिल्कुल ना करें। ये वाला रोटो जो भी हमने प्लेट क्रिएट करनी है मैं लास्ट फ्रेम पे करना चाहता हूँ, तो मैं इसको लास्ट फ्रेम पे सेट कर लेता हूँ।
ये मैंने ऐसा कुछ कर लिया है। ओके, अभी corner pin भी मैं अपने अकॉर्डिंग लास्ट फ्रेम पे ही मुझे सेट करना पड़ेगा, तो सबसे यहाँ पे आ जाता हूँ, वापस से हम यहाँ पे आते हैं, इसको सेट कर लेते हैं। अभी क्या करना है, मुझे यहाँ पे कॉपी टू कर लेना है, तो यहाँ पे मैच हो गया। अभी वन करता हूँ, यहाँ प्रेस टू कर ले। अभी देखिए मैं थोड़ा सा इसकी वैल्यू को इंक्रीज करूँगा, ज़्यादा हो गया सॉरी, ऐसा यहाँ पे भी हम थोड़ा करेंगे। ओके, ऑलमोस्ट ये वाला पार्ट मुझे थोड़ा बेटर लग रहा, ऑलमोस्ट हमारा हो गया है। अभी सेम प्रोसेस मुझे इस तरफ के लिए करना है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा भी हम शॉर्टकट यूज करेंगे यहाँ पे। देखिए ये विंडो सेम होने वाली है, तो सिर्फ मैं यहीं से इंफॉर्मेशन लूंगा। अभी इसकी पाइप को आप ऐसा कुछ क्रिएट कर सकते हैं, ऐसा। वापस एक मर्ज लेते हैं, मर्ज के बी पाइप को यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। आप corner pin को साथ में ले सकते हैं, यहाँ पेस्ट कर लें, ऐसा कुछ कनेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, अभी एक ट्रांसफॉर्म ले लेते हैं, हमारा ट्रांसफॉर्म नया है, वन प्रेस करते हैं, देन टू प्रेस कर लेते हैं। अभी इस वाले पर्टिकुलर पार्ट को हमें ये साइड में शिफ्ट करना है, तो मैं एक पोजीशन देख के अपनी यहाँ पे शिफ्ट कर लेता हूँ, जैसे कि अभी देख पा रहे होंगे। ओके, तो ये मेरा यहाँ पे शिफ्ट होके आ गया है। तो अभी इसे क्लोज कर देंगे। अब इसके लिए टैब प्रेस करके हमें एक फ्रेम होल्ड का यूज करना पड़ेगा, टैब, देन हमें यूज करना पड़ेगा एक फ्रेम होल्ड का। तो हमारा 150 फ्रेम पे प्लेट क्रिएट होके आ गया है। अभी मेन प्लेट तो हमारे यहाँ पे हमने शिफ्ट कर ली हुई है, थोड़ा सा चेंजेस यहाँ पे करना पड़ेगा। तो मैं corner pin को लेता हूँ, प्रोस्पेक्टिव के लिए थोड़ा सा चेंजेस यहाँ पे जरूरी है, और प्रोस्पेक्टिव की इन्फॉर्मेशन आपको पता चल जाएगी आपको कैसे करना है। तो ये वाला पार्ट हमने कर दिया। अभी नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है, यहाँ से इसको और इस वाली विंडो को यहाँ पे रिमूव करना है। रिमूव करने के लिए देखिए अभी सिंपली मैं यहाँ पे देखिए ये स्क्रिप्ट एक बार आप नज़र डाल लीजिए कैसा मैं कर रहा हूँ। तो ऐसा कुछ मैंने यहाँ पे करा हुआ है, ऐसा कर लेते हैं, थोड़ा सा आपको और आसानी हो जाएगी समझने में। मैं क्लिक करके आ रहा हूँ। तो वापस से आते हैं यहाँ पे, अभी इसको मुझे पेंट कर लेना है, तो मैं क्लोन टूल लेता हूँ, इसको पेंट कर लेता हूँ। पेंट के बारे में ऑलरेडी कई सारे ट्यूटोरियल हमने किए हैं, तो पेंट वाला पार्ट थोड़ा सा हम फास्ट फॉरवर्ड में ही रखेंगे यहाँ पे। और ये पूरा पेंट हो करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कैसा पेंट हो गया है। ओके, जो पेंट करने का हमारा आउटपुट है कुछ इस तरीके का हमारा एक आउटपुट आ जाता है पेंट करने के बाद। थोड़ी सी चीज़ें और मुझे लग रही हैं, इस वाली विंडो को थोड़ा ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा। वापस ट्रांसफॉर्म लेता हूँ, इस विंडो को हम थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं, यहाँ पे ऐसा कुछ शिफ्ट कर लेते हैं इस विंडो को। तो ऑलमोस्ट जो हमारा टारगेट था प्लेट क्रिएट करने का, हमारी प्लेट क्रिएट होके आ गई है। नेक्स्ट स्टेप हमें क्या पर, करना है, हमारे इस ट्रैकर को हमें यूज करना है। इस ट्रैकर को यूज करने के लिए ऑल्ट ई प्रेस करें। अभी हमेशा तरीके जैसे बोलता आया हूँ, टैब प्रेस करें, डबल क्लिक करें। देखिए यहाँ पे मेरे ये वाले पर्टिकुलर ट्रैकर मुझे थ्री ट्रैकर पॉइंट्स यहाँ पे नजर आ रहे हैं, जैसा कि आप देख पाएंगे। तो अभी हमें क्या करना है, देखिए हमें दो पॉइंट्स को सिलेक्ट करना है कार्ड क्रिएट करने के लिए। ऑलरेडी मैंने आपको बताया था कार्ड कैसे क्रिएट कर सकते हैं। दो पायलट पॉइंट मुझे ये वाले मिल रहे हैं, दोनों पॉइंट सेलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है, देन आपको जाना है क्रिएट, देन आपको जाना है कार्ड। अभी मेरा कार्ड ऐसा कुछ क्रिएट होके आ गया है। वापस से टू में आ जाते हैं। देखिए अभी आपको थ्री में जाने की कोई जरूरत नहीं, जो क्योंकि कार्ड मेरे हिसाब से जो आया पूरी तरीके से परफेक्ट आया है। अभी जो पार्ट की मुझे प्लेट क्रिएट करनी, इतनी सी प्लेट क्रिएट करनी है, तो एक को आपको मर्ज लेना है, मर्ज में आपको इन कर देना है। इन के बाद हम ले लेते हैं एक यहाँ से रोटो नोड, ऐसा कुछ, और इसको हम ऐसा कुछ कट कर लेते हैं यहाँ से। तो ये वाला पर्टिकुलर पार्ट मेरा कट होके आ गया है। इसको अपने अकॉर्डिंग सेट भी कर सकते हैं। देखिए अभी जो projection का हमारा जो मैंने आपको बोला था लास्ट क्लासेस आपको याद रखना है, अभी उसमें आ जाना है। तो अपने कार्ड को यहाँ से कनेक्ट करें और इसको कनेक्ट करने के पहले हमको लेना पड़ेगा एक project three D node. Tab press करें, यहाँ से ले लेना है आपको प्रोजेक्ट थ्री डी एक नोड। यहाँ पे आ जाते हैं। अब कैमरे की जरूरत पड़ेगी, इसके लिए इन तीनों चीज़ों को आप तोड़ सकते हैं। अभी एक ही कार्ड प्लेस कर रहा हूँ, मुझे सीन की रिक्वायरमेंट नहीं है। डायरेक्टली मैं लेता हूँ एक scan line render. Scan line render लेने के बाद कैमरे को कैमरे में कनेक्ट कर दें और सीन या ऑब्जेक्ट वाली वैल्यू को यहाँ पे कनेक्ट कर दें। अभी ये वाले कैमरे के लिए हमें क्या करना है, किस फ्रेम की प्लेट है, 150 की फ्रेम है, पे सॉरी इनको डिलीट कर लेते हैं। मेरी प्लेट है 150 नंबर की, तो फ्रेम होल्ड एक ले लें और इस फ्रेम होल्ड को कैमरे से कनेक्ट कर लें और ऐसा कुछ कनेक्ट कर लें। एक बार वापस देख लीजिए क्या किया है मैंने यहाँ पे। ओके, अभी चलिए हम व्यू करके देख लेते हैं। तो ये मेरा यहाँ पे पूरी तरीके से ये ट्रैक होके एक कार्ड आ गई है, ऐसा कुछ कार्ड आ गया। तो वापस से जाते हैं, ये मेरी ओरिजिनल फुटेज होने वाली है। अभी देखिए एक मर्ज लेना है आपको। तो चलिए एक बार प्ले करके यहाँ पे देख लेंगे जो हमारा आउटपुट आया हुआ है कुछ इस तरीके का हमें आउटपुट यहाँ पे मिल जाता है, जैसे कि अभी आपको नजर आ रहा होगा। तो मेरा कुछ ये एक आउटपुट यहाँ पे मैं लेके आ गया हूँ। अगर मैं यहाँ पे इनपुट की बात करूँ तो ये मेरे पास इनपुट है, इसके आउटपुट की बात करूँ तो ये आउटपुट हम लेके आ गए हैं। ऑलरेडी जिस एक्सरसाइज का हमारा करने का क्या मकसद था कि आपको यूजर ट्रैक कैसे यूज करना है, मल्टीवेट ट्रैक कैसे यूज करना है, वो दिखाना था। इसको पर्टिकुलर मैंने एक एक्सरसाइज के साथ जोड़ दिया है। जो ये स्क्रिप्ट रहेगी पर्टिकुलर, ये स्क्रिप्ट भी मैं आपको दे दूंगा, जिससे आप बहुत आसानी से इसको फॉलो भी कर सकते हैं, आपको काम कैसे करना है, और काफ़ी आसान हो जाएंगी आपको चीज़ें समझने में। तो आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ, मिलेंगे अपने इस क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखें।